Hello students, welcome to YouTube channel. I hope you are all doing good. तो स्टूडेंट्स, आज के हमारे इस क्लास में हम लोग कवर करेंगे current affairs for the date of thirteenth of April 2023। Students, मेरा नाम है Abhinav Joshi. शुरू करते हैं हमारी आज की इस क्लास को, ठीक है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो ये हमारी एक न्यूज़ बेस्ड क्लास रहेगी। हम लोग यहाँ पर पांच न्यूज़ को डिस्कस करेंगे। जो न्यूज़ के स्टूडेंट्स टॉपिक वगैरह है सब कुछ मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ। तो आज जो हम अपनी पांच न्यूज़ डिस्कस करेंगे उसका पहला टॉपिक होगा इंडिया की इकॉनमी दुनिया की थर्ड लार्जेस्ट इकॉनमी बनेगी 2027-2028 तक। इंडिया के इंडस्ट्री और कॉमर्स मिनिस्टर हैं पीयूष गोयल, उनके द्वारा बताया गया। हम इस न्यूज़ को समझेंगे। सेकेंड न्यूज़ होगी, और मैं ना आपको हर एक न्यूज़ के बाद ये भी बताऊंगा कि इस पर्टिकुलर न्यूज़ पे अगर क्वेश्चन बनेगा तो एग्जामिनर किस तरह का क्वेश्चन बनाएंगे और उसको आपको अटेम्प्ट कैसे करना है। सेकेंड स्टूडेंट्स न्यूज़ होगी इलेक्शन कमीशन ने आम आदमी पार्टी को जो एक नेशनल पार्टी का स्टेटस दे दिया और कुछ पार्टी से नेशनल पार्टी का स्टेटस छीन लिया, वो भी हम डिस्कस करेंगे। थर्ड होगी prime minister of India Narendra Modi ji ने खुद यहाँ पर रिलीज किया fifth cycle of India tiger census, एक तरह से इंडिया में टाइगर की पॉपुलेशन का जनगणना, ठीक है। क्या इंक्रीज आया, अब टाइगर की पॉपुलेशन इंडिया में कितनी है, दुनिया में टाइगर की पॉपुलेशन का कितने परसेंट इंडिया में, सब कुछ डिस्कस कर लेंगे। फोर्थ न्यूज होगी जनधन योजना के अंदर जो इंडिया में करोड़ों अकाउंट्स खुलवाए गए, जिसको फाइनेंशियल इंक्लूजन में सबसे बड़ी चीज़ बोला गया, उसमें एक बहुत ही पॉजिटिव चीज़ देखी गई, हम इसको भी समझेंगे। और आज की लास्ट न्यूज़, इंडिया के ओल्डेस्ट बिलियनियर, एक इंसान बिलियनियर तब बनते हैं जब उनकी वर्थ आज के हिसाब से बताऊं तो 8,300 करोड़ से ज़्यादा की वर्थ के बाद आप बिलियनियर बनते हो। तो इंडिया के ओल्डेस्ट बिलियनियर, इनका नाम था केशव महिंद्रा, इनकी डेथ होगी एट the age of 99, इनके बारे में भी हम जानेंगे, ठीक है। शुरू करते हैं स्टूडेंट्स आज की हमारी इस क्लास को। Let's start, चलते हैं हमारी फर्स्ट न्यूज़ पे। पीयूष गोयल जी के द्वारा एक बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट दी गई और मैं आपको पूरा डाटा से दिखाऊंगा कि कैसे ये चीज़ पॉसिबल है। India will be the third largest economy by 2027-2028, Piyush Goyal ji ने बताया। देख लेते हैं। तो असल में ना फ्रांस में एक इवेंट चल रहा था, वहां पर जो इंडियन डायस्पोरा, मतलब जो इंडियन पॉपुलेशन या इंडिया से लोग गए और फ्रांस में आज रह रहे हैं, उनसे बात कर रहे थे। और उसके अलावा भी जो इंडियन डायस्पोरा उनको भी एड्रेस कर रहे थे पीयूष गोयल जी। उन्होंने बोला कि 2027 तक, साल 2027 तक इंडिया तीसरी सबसे लार्जेस्ट इकॉनमी बन जाएगा। और उन्होंने बताया कि अभी हम पांचवी सबसे लार्जेस्ट इकॉनमी। तो आप सोचोगे अगर अभी पांचवी है तो तीसरी पे क्यों पहुंचेंगे? देखो हो क्या रहा है ना, हमसे आगे है जर्मनी और जापान। हम तो अपनी इकॉनमी को 6 से 7% से ग्रो करते रहते हैं, जर्मनी और जापान ज़्यादा ग्रो नहीं कर पा रहे। तो आप ऐसा समझो कि आप एक बिल्डिंग से 1 किलोमीटर दूर हो, आपका एक दोस्त 900 मीटर्स दूर है, दूसरा दोस्त 800 मीटर्स दूर है।
फिर भी आप जल्दी पहुंच सकते हो अगर आप तेज चलो। वो तो बहुत स्लो चले, आप तेज चलो, आप जल्दी पहुंचोगे। ये यहाँ पर समझाने की कोशिश करी पीयूष गोयल जी ने, ठीक है। उन्होंने एक और चीज़ के बारे में बात करी जो इंडिया ने कुछ ही दिन पहले, ये एक बहुत बड़ी अचीवमेंट थी, 750 बिलियन डॉलर्स के सिर्फ एक्सपोर्ट, एक्सपोर्ट एक साल में इंडिया ने 750 बिलियन, इसको ट्रिलियन में कन्वर्ट करूँ ना तो 0.75 ट्रिलियन डॉलर्स के इंडिया ने एक साल में एक्सपोर्ट कर दिए। बहुत बड़ी अचीवमेंट थी हमारी कंट्री के लिए, ठीक है। अगर आप देखो ये ग्रीन में है इंडिया की इकॉनमी, और कैसे आप देख सकते हो कि ये बिल्कुल ऊपर को जा रही है, ग्रो कर रही है। रेड में आपको मिलेगी यूके की इकॉनमी। यूके तो ऑलमोस्ट दो ढाई साल से इंडिया से पीछे चल रहा है जीडीपी इकॉनमी में, ठीक है। आपको ये ऑलमोस्ट ऑरेंज कलर में मिलेगी जर्मनी, इनका भी कुछ बहुत अच्छा ग्रोथ वगैरह ज़्यादा देखने को नहीं मिल रही और 2027 तक इंडिया जर्मनी को पीछे छोड़ देगा। और यहाँ पर आप देखो ये है जापान। तो अभी के लिए ना दुनिया में स्ट्रॉन्गेस्ट इकॉनमी है यूएसए की नॉमिनल जीडीपी नॉमिनल टर्म्स में, फिर है चाइना, उसके बाद है जापान, फिर जर्मनी, फिर इंडिया। और इंडिया ने जो आज से ऑलमोस्ट दो साल पहले यूके को बीट किया था, ठीक है। थोड़ा टाइम के लिए यूके फिर ऊपर आया था, हमने फिर से उसको, अब तो हमने काफ़ी मतलब दूर छोड़ दिया यूके को। तो अगर आप देखो जापान और जर्मनी, इनको अगर हम बीट करेंगे तो हम अगले चार से पाँच सालों में तीसरी सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट इकॉनमी दुनिया के बन जाएंगे। उसके बाद यूएस चाइना वो काफ़ी बड़े फिगर्स हैं। आपको ये एक और अच्छे डाटा से दिखा देता हूँ। आज इंडिया है ऑलमोस्ट आप कह सकते हो 3.4 ट्रिलियन डॉलर्स की इकॉनमी। 2027 तक हम होंगे 5.3 डॉलर थ्री ट्रिलियन डॉलर्स की इकॉनमी। आज जर्मनी है ऑलमोस्ट 4 ट्रिलियन डॉलर की इकॉनमी, दो, दो हज़ार सत्ताईस तक जर्मनी होगा 5 से थोड़ा कम, ठीक है। इंडिया तो 5.3 पे पहुंच जाएगा। आज जापान है 4.3 ट्रिलियन डॉलर की इकॉनमी और 2027 तक जापान होगा 5.1, तो उससे भी हम कंफर्टेबली आगे निकल जाएंगे। यूएसए आज 25 ट्रिलियन डॉलर की इकॉनमी है, 2027 तक यूएसए 30 ट्रिलियन डॉलर्स की इकॉनमी होगा। चाइना आज 18 ट्रिलियन डॉलर्स की इकॉनमी है, 2027 तक चाइना ऑलमोस्ट साढ़े छब्बीस ट्रिलियन डॉलर की इकॉनमी बन जाएगा। तो 2027 के बाद हम होंगे साढ़े पाँच के आसपास, चाइना होगा साढ़े छब्बीस के आसपास। तो वहां से फिर एक असली जो आप कह लो ग्रोथ स्टोरी है वो उसके बाद शुरू होगी। पीयूष गोयल जी ने एक और बहुत बड़ी चीज़ बताई कि 2047 तक जब इंडिया के 100 साल पूरे होंगे, इंडिया का टारगेट है 30 से 35 ट्रिलियन डॉलर की इकॉनमी पे पहुंचना। आप सोचो कि ऐसे कैसे होगा, अगर अगले 4-5 सालों में डेढ़ ट्रिलियन बढ़ेंगे तो ऐसे डेढ़ डेढ़ ट्रिलियन ही बढ़ेंगे, नहीं, इकॉनमी एक्सपोनेंशियली ग्रो करती है। अगर अगले 4 सालों में इंडिया 1.5 ट्रिलियन डॉलर से अपनी इकॉनमी बढ़ाता है तो उसके अगले 4 सालों में 3 ट्रिलियन डॉलर से बढ़ाएगा, उसके अगले 4 सालों में 6 ट्रिलियन डॉलर से, आप समझ रहे हो। इस तरह से इकोनॉमी की जो ग्रोथ है उसको काउंट किया जाता है। आई होप आप इस चीज़ को यहाँ पर समझ पाए, ठीक है, और आई होप आप ये नंबर्स भी समझ पाए। अब यहाँ पर आपसे पीयूष गोयल की स्टेटमेंट के ऊपर, पीयूष गोयल कौन सी मिनिस्ट्री संभालते हैं, इनके पास टेक्सटाइल है, कॉमर्स है, फूड प्रोसेसिंग है, ठीक है, इस पे सवाल आ सकता है। आपसे पूछा जा सकता है कि दुनिया की स्ट्रॉन्गेस्ट इकॉनमीज अभी कौन सी चल रही है, इंडिया का रैंक क्या है, ट्रिलियन डॉलर्स में थोड़ा डाटा पूछा सकता है। आई होप आप बहुत कंफर्टेबली सारा डाटा बता सकते हो, ठीक है।
इलेक्शन कमीशन ने नेशनल पार्टी का स्टेटस दे दिया है आम आदमी पार्टी को। तो आम आदमी पार्टी ऑलमोस्ट 11 साल पहले बनी थी और 11 साल में नेशनल पार्टी बन गई इंडिया की। आपको लगेगा हमारी कंट्री में तो पता नहीं कितनी नेशनल पार्टी होगी, ऐसा नहीं है, सिर्फ छः आम आदमी पार्टी के ऐड होने के बाद छः। तो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने आम आदमी पार्टी को नेशनल पार्टी का स्टेटस दे दिया है। असल में आम आदमी पार्टी की जो परफॉर्मेंस रही दिल्ली, गोवा, पंजाब, गुजरात के इलेक्शंस में, उस परफॉर्मेंस के बेसिस पे ये स्टेटस उनको मिला है। पंजाब और दिल्ली में तो उनकी सरकार भी है। आम आदमी पार्टी के ज्वाइन करने के बाद बीजेपी, कांग्रेस, बीएसपी और communist party of India Marxist, ठीक है, तो ये पांच और आम आदमी पार्टी छठी, टोटल छह नेशनल पार्टी आज इंडिया में है। काफ़ी सारे पर्क्स होते हैं, फायदे होते हैं नेशनल पार्टी बनने के। आम आदमी, अब आम आदमी पार्टी और इलेक्शंस में जाने की कोशिश करेगी, जैसे कर्नाटका, राजस्थान, सब में वो लोग कोशिश करेंगे, हरियाणा की वो भी इलेक्शन में आए, ठीक है। जैसे आम आदमी पार्टी को नेशनल पार्टी का स्टेटस दिया गया, कुछ से छीन भी लिया गया क्योंकि उनकी परफॉर्मेंस अच्छी नहीं थी, जैसे ऑल इंडिया तृणमूल कांग्रेस, ठीक है, ममता बनर्जी की party, nationalist Congress party NCP Sharad Pawar ji की party, communist party of India, इनसे स्टेटस वापस ले लिया गया क्योंकि इनकी परफॉर्मेंस इतनी अच्छी नहीं थी। कुछ पॉलिटिकल पार्टी से तो स्टेट पार्टी का भी स्टेटस छीन लिया गया, जैसे ये सब है ना जो नेशनल नेशनल स्टेटस से अब ये स्टेट स्टेटस वाली पार्टी बन गई, कुछ से तो वो भी छीन लिया गया, जैसे आरएलडी यूपी में, बीआरएस आंध्र प्रदेश में, क्योंकि अगर आप इलेक्शन में वोट ही नहीं जीत रहे हो तो आपको क्यों ही स्टेटस देना। पीडीए मणिपुर में, पीएमके पुडुचेरी में, आरएसपी वेस्ट बंगाल में, एमपीसी मिजोरम में, ठीक है, इनसे वापस ले लिया गया, ठीक है। और देखते ये जो डिसीजन लिया गया कि आम आदमी पार्टी को नेशनल बनाया जाएगा, इनसे नेशनल की जगह इनको स्टेट बनाया जाएगा और इनसे तो स्टेट का भी छीन लिया जाएगा, ये सब डिपेंड करता है आपकी पार्टी की क्या परफॉर्मेंस है वेरियस इलेक्शंस में। अगर हम देखें कि नेशनल पार्टी बनने के लिए करना क्या पड़ता है, एक पॉलिटिकल पार्टी को एक नेशनल पार्टी तब रिकॉग्नाइज किया जाता है अगर आप एटलीस्ट दो परसेंट जो टोटल वोट्स है उसका दो परसेंट जीतो, ठीक है, इन दी लोकसभा इलेक्शन। अगर आप ऐसा तीन स्टेट से कर पाओ तो आप बन जाओगे, या फिर एटलीस्ट छः percent of the total seats अगर आप जीत जाओ लोकसभा में से फ्रॉम एटलीस्ट थ्री स्टेट्स, तो भी आप ये चीज़ कर सकते हो, ठीक है। I hope आप यहाँ पर कंसेप्ट समझ गए कि किस बेसिस पे आपको नेशनल पार्टी का स्टेटस दे दिया जाएगा। अब नेशनल स्टेटस के लिए क्या करना पड़ता है, स्टेट स्टेटस के लिए क्या करना पड़ता है, वो भी लिखा हुआ है। पर्क्स क्या मिलते हैं, फायदे क्या, वो भी डिस्कस कर लेते हैं। नेशनल स्टेटस, एक पार्टी वही लिखा हुआ है, एटलीस्ट छः परसेंट जो टोटल वोट है वो यहाँ पर जीत ले, ठीक है, या फिर दो percent of the total Lok Sabha seat जीत ले, ठीक है, तीन अलग अलग स्टेट से उसके कैंडिडेट होने चाहिए, और पहले आपको स्टेट पार्टी बनना पड़ेगा। तो जैसे स्टेट पार्टी के बाद आप नेशनल पार्टी बन सकते हैं, ऐसे नहीं आपने सीधे पार्टी बना के नेशनल पार्टी बन गए, वो नहीं हो पाएगा। स्टेट टैग के लिए क्या करना जरूरी है, जो पार्टी है उसको एटलीस्ट छः परसेंट ऑफ द वोट्स और एटलीस्ट दो सीट मिलनी चाहिए जो विधानसभा लेजिस्लेटिव असेंबली के इलेक्शन है। One MP must in Lok Sabha, ठीक है, तो एटलीस्ट ये मतलब ऐसा ही ये कर दो या ये कर दो कुछ भी, ठीक है, तो I it get at least six percent of the votes polled and has at least one MP in the Lok Sabha. अगर आपने पढ़ना है पूरी यहाँ डेफिनेशन पढ़ सकते हो। आपको फायदे बताता हूँ आम आदमी पार्टी को कैसे मिलेंगे। जैसे नेशनल कैपिटल में हेडक्वार्टर्स बनाने के लिए एक जगह दे दी जाएगी। जो जैसे ऑल इंडिया रेडियो वगैरह वहाँ पर एक प्रॉपर विंडो दी जाएगी इलेक्शन के टाइम पे अपनी एडवर्टीजमेंट के लिए। आपके जो कैंपेनर्स वगैरह होते हैं, ठीक है, उन वो ज़्यादा आप लेके चल सकते हो। और काफ़ी फ़ायदे होते हैं, आपको बजट वगैरह में भी काफ़ी सारे अलाउंसेस दिए जाते हैं जो आप खर्चा कर सकते हो। तो ये सब फ़ायदे हैं जो आम आदमी पार्टी इंजॉय कर सकती है, ठीक है। तो आपसे यहाँ पर ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि किस अब छः पार्टीज कौन सी इंडिया में नेशनल पार्टी, किन किन से स्टेटस छिन गया, या फिर आपसे पूछा जा सकता है रिक्वायरमेंट्स बताओ कि ऑप्शंस दिए गए कौन कौन सी रिक्वायरमेंट थी कि एक नेशनल पार्टी या स्टेट पार्टी बनने के, इस तरह के सवाल बिल्कुल आ सकते हैं। Third news, prime minister of India Narendra Modi ने रिसेंट डाटा रिलीज किया है fifth cycle of India tiger census 2022, मतलब साल 2022 के हिसाब से हमारी कंट्री में टोटल नंबर ऑफ टाइगर्स। तो लास्ट जो डाटा आया था ना 2018 में आया था। आप देखोगे 2018, 22, 14, 10 इतने टेन्योर में टाइगर सेंसस चार बार हो गया और इंसानों का अभी तक एक ही बार हुआ, 2011 के बाद तो हुआ ही नहीं। तो बड़ा ज़रूरी है इंडिया को इस साल एक सेंसस मिल जाए। तो 2018 के मुकाबले अगर आप देखो 6.7% का इंक्रीज आ गया। 2018 में इंडिया में टाइगर की पॉपुलेशन थी 2967, अब ये पहुंच चुकी है 3167। बहुत अच्छी चीज़ है कि इंडिया में ऑलमोस्ट दुनिया के 78% टाइगर की पॉपुलेशन आपको इंडिया में देखने को मिलेगी, बहुत बढ़िया चीज़ है। तो प्राइम मिनिस्टर ने रिलीज किया fifth cycle of India tiger census 2022, 6.7% की इंक्रीज आ गई चार सालों में, ये उन्होंने बताया। उन्होंने बताया कि जहां जहां टाइगर की पॉपुलेशन है इंडिया के ऑलमोस्ट 20 स्टेट्स में, वहां कैमरा ट्रैप्स लगाए गए बत्तीस हज़ार से ज़्यादा लोकेशंस पे। ऑलमोस्ट पता है कितना बना, पौने पाँच करोड़ फोटोग्राफ्स खींची गई, क्योंकि बहुत मुश्किल होता है एक ही टाइगर की मल्टीपल फोटोज होती है, फिर उसको डिफरेंशिएट करना काफ़ी मुश्किल होता है। यहाँ पर प्राइम मिनिस्टर ने रिलीज किया इस सेंसस को और उन्होंने इनॉग्रेट किया इंटरनेशनल बिग कैट अलायंस, ठीक है, कर्नाटका के मैसूर में। ये जो काफ़ी बड़ा एक दुनिया में अलायंस है जहाँ भी टाइगर की पॉपुलेशन है, सब कंट्रीज अलायंस के साथ जुड़ी हुई है। इस अलायंस को जोड़ा गया था ताकि जो सेवन बिग कैट्स होती है, tiger, lion, leopard, snow leopard, cheetah, jaguar, puma, इन सबको एक अच्छा हैबिटेट दिया जा सके, इनकी पॉपुलेशन बढ़ाई जा सके, ठीक है। 97 कंट्रीज मेंबर है इस इंटरनेशनल बिग कैट अलायंस के। इस सेंसस में और क्या बताया गया, तो ये बता दिया गया कि नंबर कितने से बढ़ा, टाइगर का पॉपुलेशन कितनी होगी, परसेंटेज इंक्रीज कितना हुआ, कौन सी स्टेट्स में जैसे शिवालिक हिल्स, गंगेटिक प्लेन्स, कहाँ कहाँ टाइगर की पॉपुलेशन बढ़ी है, ये सब बता दिया गया यहाँ पर, ठीक है। ठीक है, बहुत अच्छा डाटा है इंडिया के जो टाइगर रिजर्व्स हैं, अगस्त 2022 के हिसाब से अपडेटेड डाटा आप देख सकते हो। जैसे पंजाब में, हिमाचल में, हरियाणा में आपको टाइगर रिजर्व्स देखने को नहीं मिलेंगे। फिर आपको उत्तराखंड में, आपको यूपी में, एमपी में, राजस्थान, गुजरात, मतलब जहाँ जहाँ टाइगर रिजर्व्स है बहुत अच्छे से डाटा दिया गया है। आप देख सकते हो कि कुछ कुछ मतलब जैसे हब्स बने हुए हैं टाइगर के, ठीक है, जहाँ आपको टाइगर की अच्छी खासी पॉपुलेशन देखने को मिलेगी। अगर आप थोड़ा ड्रॉ करो ना तो आप ये हब्स को देख भी पाओगे कि कहाँ आपको टाइगर की जो पॉपुलेशन है वो थोड़ी ज़्यादा देखने को मिलेगी। तो ये वो हब्स हैं जहाँ पर ज़्यादातर टाइगर की पॉपुलेशन देखने को मिलती है और एक नॉर्थ ईस्टर्न हब है, ठीक है। आगे चलते हैं, अब यहाँ पर आपसे जो टाइगर रिजर्व्स है उनके बारे में पूछा जा सकता है। जैसे पूछ सकते हैं कि चलो बताओ ये टाइगर रिजर्व कौन सी स्टेट में, इस तरह का क्वेश्चन आ सकता है। नंबर्स पे क्वेश्चन आ सकता है कि कितना इंक्रीज हुआ टाइगर की पॉपुलेशन का, ऐसे क्वेश्चंस बिल्कुल आ सकते हैं, ठीक है। फोर्थ न्यूज़, पीएम जनधन योजना, जिसमें फाइनेंशियल इंक्लूजन की गई थी। आप कह सकते हो इंडिया में जो फाइनेंशियली वीक लोग हैं उनके अकाउंट्स खुलवाए गए। सरकार ने बोला कि अगर वो लोग बैंक बैलेंस नहीं भी जमा करवाएंगे फिर भी हम उनको कोई मदद करना चाहते हैं, कोई फाइनेंशियल असिस्टेंस देना चाहते हैं, इन अकाउंट से देंगे। अच्छी चीज़ क्या हुई है कि इन अकाउंट्स में, वैसे तो अकाउंट्स 40 करोड़ से भी ज़्यादा है, इन अकाउंट्स में जो पैसा है ना उसमें अच्छा खासा इंक्रीज देखा गया 50,000 करोड़ का। और ये कोई ब्लैक मनी नहीं है इतनी, ये बेचारे इंडिया के फाइनेंशियली बहुत ही वीक लोग हैं, जो कमाते हैं उसमें से थोड़ा थोड़ा ऐड करते हैं अपने अकाउंट्स में, या सरकार इनको हेल्प करती है, ठीक है। तो समझ लेते हैं इस डाटा को। बेसिक बैंक अकाउंट्स जो कि स्कीम के अंदर रजिस्टर किए गए उसमें 50,000 करोड़ का इंक्रीज आया ओवरऑल जो पैसा था, ठीक है। तो अब ये 2 लाख करोड़ के आसपास जो टोटल मतलब के जो पैसा जमा है इन अकाउंट्स में, तो 1.5 लाख करोड़ से 2 लाख करोड़ के आसपास आ चुका है एक साल से। अच्छी चीज़ है। 5 करोड़ और अकाउंट्स भी खुलवाए गए पिछले एक साल में, ये भी एक अच्छी चीज़ है। अब टोटल अकाउंट्स जो है ये आप देखो तो 48.65 करोड़, सोचो यूरोप नॉर्थ अमेरिका की पॉपुलेशन इतनी नहीं जितने इंडिया में सिर्फ अकाउंट ही खुलवा देगा। इसमें से बहुत सारे अकाउंट बंद भी हो जाते हैं, पर मैक्सिमम जो है आज भी मतलब 80% ज़्यादा अकाउंट्स ठीक से काम करते रहते हैं, ठीक है। तो पब्लिक सेक्टर बैंक्स के लिए काफ़ी पुश मिलता है इन अकाउंट्स के थ्रू, ठीक है। आरआरबीज को काफ़ी पुश मिलता है। प्राइवेट सेक्टर के जो बैंक्स है तो अगर आप देखो ज़्यादातर तो पब्लिक सेक्टर और आरआरबीज के पास है, प्राइवेट तो इसमें ज़्यादा आना भी नहीं चाहते, उनको फ़ायदा नहीं दिखता, ठीक है। इसलिए हम हमारे लिए पब्लिक और मतलब पब्लिक बैंक्स की इंपॉर्टेंस ही सबसे ज़्यादा ये है कि प्राइवेट बैंक्स को कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि इंडिया में फाइनेंशियल इंक्लूजन हो रही है कि नहीं हो रही। यहाँ पर क्या बताया गया है कि जो रुपे कार्ड्स है, वो जो कार्ड दिए जाते हैं ना मतलब इस योजना के अंदर, वो ज़्यादातर रुपे कार्ड है, क्योंकि वीज़ा और मास्टर कार्ड तो जिनके बड़े अकाउंट्स है वही रखते हैं, ठीक है। ठीक है, बाकी बताया जा रहा है एक्सीडेंटल इंश्योरेंस, ठीक है, और मतलब अच्छी चीज़ है इंडिया के लिए, लोग सिस्टम से जुड़ रहे हैं, अपना पैसा जमा कराते हैं बैंकों में, वही पैसा इंडिया अपनी ग्रोथ में यूज़ कर सकता है, ठीक है। बाकी यहाँ पर और बहुत अच्छा डाटा दिया गया, जैसे pace of issuing RuPay cards, ठीक है, उसमें थोड़ी कमी ज़रूर आई है, और अभी भी जो बहुत सारे यहाँ पर अकाउंट्स है वो जीरो बैलेंस पे चल रहे हैं। पर ये एक अच्छी चीज़ है कि अगर इंडिया में फाइनेंशियली सबसे वीक लोग भी इंडिया के फाइनेंशियल सिस्टम, बैंकिंग सिस्टम पर भरोसा दिखाते हैं तो बहुत पॉजिटिव न्यूज़ है। इंडिया को फाइनेंशियली स्ट्रॉन्ग बना रही है ये स्कीम, और इस स्कीम में जो अच्छे अपडेट्स आ रहे हैं। तो इस योजना को 2014 में लॉन्च किया गया था। सिंपल एक चीज़ में आप बता सकते हैं, फाइनेंशियल इंक्लूजन मेन यहाँ पर मोटिव है। आपसे बहुत कुछ पूछा जा सकता है स्कीम के बारे में, रीसेंट ग्रोथ डाटा के बारे में, टोटल अकाउंट्स के बारे में, टोटल पैसा कितना जमा है इसके बारे में, कौन से कार्ड इशू होते हैं, रुपे कार्ड, जैसे बहुत सारा डाटा पूछा जा सकता है, ठीक है। चलते आज की लास्ट न्यूज़ पे। इंडिया के ओल्डेस्ट बिलियनर थे, इनका नाम था केशव महिंद्रा, इनकी एज थी 99 और रिसेंटली स्टूडेंट्स इनकी डेथ होगी। तो ये थे chairman of Mahindra and Mahindra, ठीक है, और इंडिया के ओल्डेस्ट बिलियनर थे, 99 इयर्स की एज में इनकी डेथ होगी। इनकी नेटवर्थ थी 1.2 बिलियन डॉलर के आसपास। ये रिटायर हुए थे as the chairman of Mahindra group on ninth of August 2012, ठीक है, और इन्होंने जो अपने नेफ्यू थे आनंद महिंद्रा जी जो आज संभाल रहे हैं, उनको रिस्पॉन्सिबिलिटी पास ऑन कर दी थी। 48 इयर्स तक ये चेयरमैन रहे महिंद्रा ग्रुप के, और इनके अंदर महिंद्रा ग्रुप ने बहुत ग्रो किया, मतलब इतना बड़ा मैन्युफैक्चर बना, ऑटोमोबाइल में कितना स्ट्रांग हुआ, ठीक है। और बाकी बताया जा रहा है महिंद्रा ग्रुप की ना इंडिया में बहुत सारी फॉरेन कंपनीज के साथ अलायंसेज वगैरह बहुत है, वो इनके अंडर काफ़ी हुआ है, ये बताया जा रहा है, ठीक है। जन्म इनका हुआ था नाइन्थ ऑफ अक्टूबर 1923 हिमाचल प्रदेश की कैपिटल Shimla में, तो जो हिमाचल प्रदेश के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए एक इंपॉर्टेंट चीज़ बन गई। बाकी थोड़ा इनकी डिग्री वगैरह के बारे में बताया गया है, ठीक है। इन्होंने महिंद्रा एंड महिंद्रा ज्वाइन किया था एग्जैक्ट इंडिया की इंडिपेंडेंस 47 में और चेयरमैन बन गए थे 63 में, ठीक है। और बताया जा रहा है कि इन्होंने कुछ पब्लिक प्राइवेट रोल्स भी संभाले, जैसे SAIL, Tata steel, Tata chemical, Indian hotels, IFC, इन सब में भी इनका अच्छा रोल रहा। थोड़ा अगर और इनके बारे में हम कुछ जानने की कोशिश करें, आई होप जो इंपॉर्टेंट चीज़ें थी मैंने आपको बता दी। तो इनकी स्टूडेंट्स डेथ ट्वेल्थ ऑफ अप्रैल 2023 को इनकी डेथ हुई, ठीक है। उनका जन्म हुआ था नाइन्थ ऑफ अक्टूबर 1923 को। तो 99 ईयर्स की बहुत ही आप कह लो इंटरेस्टिंग और इंडिया के इंडिया की डेवलपमेंट में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इनकी जो लाइफ रही है हमारी कंट्री के डेवलपमेंट। आज महिंद्रा ग्रुप अगर आप देखो इतनी स्ट्रॉन्ग कंपनी है, इंडिया के बाहर ही कितनी कंट्री में महिंद्रा का जो प्रोडक्ट्स है वो जाता है, ठीक है। काफ़ी बड़ी चीज़ है महिंद्रा ग्रुप हमारी कंट्री के लिए। यहाँ पर आपसे अगर इनकी पर्सनल लाइफ पे कुछ पूछें या फिर महिंद्रा ग्रुप के बारे में पूछें, वहाँ पर आपको जो न्यूज़ है बिल्कुल हेल्प करेगी, ठीक है। इसके साथ स्टूडेंट्स आज की इस क्लास में जितने टॉपिक, जितने क्वेश्चन, जितने न्यूज़ मुझे डिस्कस करने थे मैंने डिस्कस कर लिए। आई होप आपको ये क्लास यूजफुल लगी। इस रेगुलर Current Affairs की क्लास के साथ एक टॉपिक वीडियो भी स्टूडेंट्स मैं आपके लिए डेली लानी शुरू करूंगा, जिसमें कोई ना कोई एक इंपॉर्टेंट टॉपिक को थोड़ा ब्रीफली अच्छे से कोशिश करूंगा समझाने की। तो आई होप आप उसको भी रेगुलरली देखोगे, ठीक है। मिलेंगे अपनी नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए thank you and have a very successful day, ठीक है। हाँ, अगर आपको क्लास अच्छी लगी आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो स्टूडेंट्स, इस वीडियो को लाइक कर सकते हो, इसको शेयर कर सकते हो। Thank you students, thank you.